बिसमिल्ला रह्मान रहीम असलाम वालेकुम दोस्तों पुछे लेक्चर में हमने आपकी बुक के चप्टर नंबर 3 को मुकंबर कर लिया था आज की लेक्चर में हम बकाइदा स्टार्ट करने जा रहे हैं आइसीएस पार्ट 2 की बुक के चप्टर नंबर 4 का जिसका नाम कुछ बुक्स में पंडमेंटल ऑफ सी है और कुछ में ऐलेमेंट्स ऑफ सी भी है तो यही वो चप्टर है जहां से हम सी लेंग्विज की बेसिक्स आपको सिखाएंगे और किसी भी लेंग्विज को सीखने के लिए उसकी बेसिक्स का स्रॉवन होना बहुत जरूरी है क्या जितनी ज्यादा आपकी उस लेंग्विज से उस लेंग्विज ची स्क्राइब कर सकते हैं तो डियर फ्रेंज जिस तरह और्दू एक लेंग्विज है इंग्लिश एक लेंग्विज है और अगर आप इन में से किसी भी लेंग्विज को सीखना चाहते हैं तो जो सबसे पहली चीज आपको यहां सिखाई जाती है वह एल्फाबेक्स यानि लव् वो इस लेंग्विज में कौन कौन से इस्तमाल होते हैं फिर नेक्स स्टेप में उन लव्जों को जोड़कर अलफाज बनाना सिखाया जाता है और आखिर में आपको जुमले और पूरे-पूरे मजबून लिखना आपको सिखाया जाता है बिल्कुल ऐसे ही सी ए से लेकर जैट तक वन से लेकर नाइन तक डिजिट और कुछ स्पेशल सिंबल जो के आपको कीबोर पर नज़र आ रहे हैं यह तमाम के तमाम सी लेंग्विज में इस्तमाल होने वाले लव्ज हैं यहां लव्ज का तो आपको पता चल गया अब बारी आती है अलफाजों क तो दोस्तों C लेंग्विज भी अरदू और इंग्लिज जैसी ही है यहां भी आप इन तमाम लफजों को मिला कर कोई भी नाम बना सकते हैं लेकिन C लेंग्विज में वो नाम वो अलफाज कहलाता है आइडिंटीफायém दोस्तों इसको बिल्कुल आप इस तरह समझ लें कि जिस तरहां रोज मरा की जिन्दगी में हम कोई नई चीज बनाते हैं तो उसको अपने पास से कोई भी नाम दे देते हैं इसे मान लें आपने स्री लंग्विज पर एक बुक लिकी है और उस बुक को क्योंकि आपने लिखा है आपने बनाया है तो यहां आपने उस बुक को नाम दे दिया बेसिक्स और सी बुक का बिल्कुल ऐसे ही आपने कोई न्यू डिश बनाई है तो उस डिश को क्योंकि आपन या खुद बनाया है तो आप उसको अपनी मर्जी से कोई भी नाम दे देंगे यानि जिस तरहां रोज मरा की जिंदगी में हम हर एक चीज को कोई ना कोई नाम ज़तूर देते हैं किसी ना किसी नाम से और वो नाम प्रोग्रेमिंग के लेंगज में कहलाता है रौस्तो यह की डेफिनेशन देखिए यानि एक प्रोग्राम में जितनी भी एंटिटीज है उन एंटिटीज को यौनिकली आइटिफाय करने के लिए जो नाम उन entities को दिया जाएगा वो कहलाएगा identify दोस्तों यहां हर एक entity को नाम क्यों दिया जा रहा है ताकि वो entity uniquely identify हो जाए तो यह uniquely identify से क्या मुराद है तो दोस्तों इसको आप इस तरह से समझ ले कि आप लोग 5 बेहन भाई हैं और हर एक sibling को आपके parents एक अलग नाम देते हैं हर एक sibling का एक अलग नाम रखते हैं एक unique नाम रखते हैं क्यों? ताकि आपके parents आप लोगों को uniquely identify कर सकें जब कभी भी वो आप में से किसी एक को पुकारें तो वो ही आप ना के कोई और बिल्कुल ऐसे ही C language में भी हम अपने program में जो भी entity यूज़ करते हैं उसको एक unique नाम दे देते हैं और वो unique नाम कहलाता है identify क्योंकि यही वो नाम है जो के उस entity को represent कर रहा होता है और फिर जब भी program में आप उस entity को call करवाएंगे या यह कहले कि use करेंगे तो उसी नाम से करेंगे तो difference यह की एक और definition देखिए इडिन्टिफायर्स अर्दा नेम्स यूज़ तो डिप्रेजेंट वेरियेबल्स कॉंस्टेंट्स डेटा ताइप्स फंक्शन्स एंड लेबल्स इंड़ प्रोग्रैम यानि यह जो अभी हम बात करेंगे कि एक प्रोग्रैम में हम जो भी entity यूज़ करते हैं उनको represent करने के लिए आप उनको नाम दे देते हैं जो कि identify कहलाता है तो यहां वो entities क्या है दोस्तो वो entities कोई variable हो सकता है वो कोई function हो सकता है कोई data type हो सकती है या कोई constant level हो सकता है तो dear friends यह तमाम चीज़े क्या है यह function variable constant क्या है इनको हम detail में आगे discuss करेंगे अभी आप यह समझने कि इन तमाम चीज़ों को जब कभी भी आप अपने program में use करेंगे तो हमेशा इन्हें आपको खुद से कोई नाम देना होगा जो के unique होना चाहिए अलग होना चाहिए और उसी नाम से यह आपके program में represent होंगी याद रखिए जो भी नेम आप किसी भी entity को देंगे वो नेम आपके program की मुनाजबत से होना चाहिए ताकि आपको उसको याद रखने में असानी हो जैसे मानने आप किसी की age calculate कर रहे हैं तो आपने उसको इस तरह से define कर दिया int age equals to 20 तो यहां क्योंके हम age का program बनाने जा रहे थे तो हमने एक variable दिया और उसको नाम दे दिया age का which means कि यह जो age है कि कहलाएगा identify और क्योंके हम यहां पर age का program बनाने जा रहे थे तो हमने अपने identify का नाम भी age रखा है क्योंके दोस्तों यहां हमने एक variable को represent किया है एक unique name से जो कि आप पूरे program में उसकी identity बनेगा आप इस program में आगे आप जहां कही भी use करेंगे तो आप इस number को इसी identify से इस्तमाल करेंगे इसी identify से represent करेंगे यहनि आपको हर जगा 20 लिखने की जरूरत नहीं है बलकि आप जहां कही भी age लिखेंगे तो automatically हाँ पर 20 आ जाएगा और डेफेंट्स यह आपको screen पर एक program नजर आ रहा है जिसमें हमने दो लोगों की average age लिखा गी है एक को हमने identify name दे दिया age 1 का और डूसरे को हमने नाम दे दिया है age 2 का अब हम जब कभी भी इने program में use करेंगे तो इनी नामों से करेंगे यानि अब यही नाम से इसको पुरे program में represent करवाया जाएगा identify किया जाएगा जाना जाएगा और इसका फार्दा क्या हुआ यूजर को हर बार उनकी age का number याद रखने की जरूरत नहीं है बलके सिर्फ यूजर को user उनका identify लिखेगा और वहां automatically उनकी age आ जाएगी तो यह तो हमने जान दिया कि पर क्या होते हैं क्यों रूस किये जाते हैं और इनका काम क्या होता है अब आईए देखते हैं कि इनको आप अपने program में किस तरह से define कर सकते हैं दोस्तों जिस तरहां हर एक language में नाम डखने के कुछ होते हैं बिल्कुल ऐसे ही c language में भी identify को लिखे के कुछ rules है और उन rules को follow करना हर एक ck programmer के लिए जरूरी है कि अगर आप rules को follow नहीं करते तो पर compiler error generate करेगा तो दोस्तों इसमें जो पहला rule है वो यह देखिए an identifier name should consist of alphabets, digits and underscore यहां यहां जो भी आप identify define करेंगे वो a से लेकर z तक के alphabets पर मुश्तमिल होना चाहिए 0 से लेकर 9 तक के digits पर और underscore पर इसके इलावा आप कोई special symbol अपने identifier में इस्तमाल नहीं कर सकते जैसे कि आप space इस्तमाल नहीं कर सकते हैं इसका दूसरा rule देखिए an identifier name should only start with alphabets और underscore not with digit और special symbols यानि कोई भी identifier या तो a से लेकर z तक के किसी भी alphabet से शुरू हो सकता है या फिर underscore से इसके इलावा किती डिजिट या special symbol से आप अपने identifier को नहीं शुरू कर सकते हैं इसकी आगे हम program में detail भी देखेंगे अभी हम सिर्व आपको इसकी theory बता रहे हैं next point देखिए an identifier cannot contain any blank spaces जैसे अभी मैंने आपको बताया कि ना ही identifier में कोई special symbol होना चाहिए और ना ही blank space या खाली जगह जैसे या आपके सामने एक example भी आपको नजर आ रही है जिसमें यह identifier name है और इसके अंदर इस एक identifier name की दर्मियान एक blank space है तो ऐसा नहीं होना चाहिए ऐसा इसलिए नहीं होना चाहिए क्योंकि फिर अगर आपके program में blank space होगी तो आपका compiler error generate करेगा और इसका यह fault point देखिए an identifier name may be so long यानि पहले दूस्तों C language के compilers जो थे पुराने compilers थे उनमें इसकी जो limit थी वो महदूर थी कि एक identifier में सिर्फ 31 characters ही हो सकते हैं जैसे अभी हमने लिखा था यहां पर student age तो यह जो identifier इसके अंदर इसके अंदर 31 characters ही लिख सकते थे लेकिन अब आप जितना चाहें लंबा अपना identifier name लिख सकते हैं अब इसमें कोई limit नहीं है इसके बाद जो next point है वो देखिए an identifier must confirm to case sensitivity दोसों याद रखिए c language एक case sensitive language है यानि यहां case sensitivity से मुराद है कि एक अलपास या एक identifier अगर आपने capital letter में लिखा है और अगर वही अलपास वही identifier आपने small letter में लिखा है तो यह दोनों दो अलग-अलग identifier कहलाएंगी यह चीज कहलाती है case sensitivity इसके अंदर अगर आपने एक लफ्स capital letter में लिखा है और same वही लफ्स आपने small letter में लिखा है तो c इसको दो अलग-अलग अलफास पर अलफास समझेगी c का compiler इसको दो अलग-अलग अलफास से represent करेंगे तो दोस्तों आईए अब इसको practically प्रोग्राम के जरीए देखते हैं दोस्तों c language में एक program को बनाने के लिए जरूरी होती है सबसे पहले है प्री प्रोसेसर डारेक्टिव तो हम यहाँ पर प्री प्रोसेसर डारेक्टिव इंक्रूट कर रहेंगे हैश इंक्रूट stdio.h जो के इंपुट आउपुट operations के लिए होती है इसके बाद हम main function लिखेंगे यहाँ पर void main void कि हमने main function लिख दिया इसके बाद हम यहाँ पर delimiter लगाएंगे और अब यहाँ से हमारी program की statement शुरू होगी तो हम सबसे पहले एक identifier बनाते हैं जिसको हमने नाम देना है तो अब आपको देने के लिए उसका रूल याद रतना होगी किसी भी नाम को start करने से पहले तो आप इसको alphabet से start कर सकते हैं या फिर आप उसको अंडर्स्कोर से start कर सकते हैं यह मैंने लिख दिया a b c और अब सबसे पहले मैंने प्रोग्राम को save किया idn.c extension से save हो गया है अब मैं इसको compile करूंगी और compile होने पर आप देख सकते हैं कि यहां पर कोई error नहीं आया विश मींज कि हमने जो identify लिखा है यह बिल्कुल ठीक है प्यूंकि अगर identify को लिखने में rules को follow नहीं करती तो compiler यहां पर error generate कर जाए अब इसके इलावा हम यहां पर इसको इस तरह से भी यह मैं इसको comment कर देती हूं आप c language में double slash के जरिए इनको comment कर सकते हैं यानि अब आपका c compiler इस line को read नहीं करेगा अब हम next एक और identifier देते हैं जिसको हम underscore से लिखना स्टार्ट करते हैं तो देखते हैं कि क्या जो हमारा compiler है यह को compile करेगा ऐसे तो नहीं कि यह error देगा दोस्तों यहां भी आप देखसेते हैं कि इस सक्सेस्फुली जो है इस statement को compile कर दिया है अब दोस्तों हम अपने इस identifier को digit से start करते हैं क्या हमारा compiler error generate करता है हम यहां पर इस line को comment कर देते हैं और यहां पर हमें एक line लिखते हैं और identifier का नाम देते हैं 123abc और आखिर में ड़गा देते हैं तो यहां दखके terminator जो है कि एक program में multiple statements होती हैं यहां भी आप देख सकते हैं यह terminator एक statement को दूसरी statement से अलग रखने के लिए होता है जैसे उर्दू language में आप first stop लगाते हैं English language में आप full stop लगाते हैं एक line को एक sentence को दूसरे sentence से separate करने के लिए और यहां पर हम semicolon लगाते हैं तो यह मैंने semicolon लगा दिया अब हम इसको compile करते हैं अब आप देख सकते हैं कि आपके program ने error generate किया है यह error क्यों generate किया है क्योंकि आप ने यहां पर इस identifier की शुरुआत जो है वो एक digit से की है अब अगर मैं यहां पर इसको remove कर देती हूं और simply ABC लिखती हूं तो आपका compiler इसकी तरह यहां पर जो हमने फर्स्ट statement लिखी थी है यह आपकी easily इसको compile कर देगा इसके इलावा जो next rule है वो यह है कि आप अपने identifier में किसी किसम की किसी space को use नहीं कर सकते हैं कि क्या यहां पर हमें error generate करता है हम लिखा in ABC EFG यहां पर मैं इसको compile करूंगी और compile करने पर आप देखें कि इसने फिर दुबारा से एक error generate किया है क्योंकि मैंने यहां पर एक space दे दे थी तो आप identifier के दर्मियान किसी किसम का कोई special symbol यूज नहीं कर सकते हैं लेकिन इसके इलावा आप कोई special symbol यहां तक कि आप space भी यूज नहीं कर सकते हैं अब अगर आप इस तरह को आपको remove करना है तो यहां से आपको space को भी remove करना होगा इसके इलावा एक और हम identifier बनाते हैं जिसके अंदर हम m present का sign use करते हैं m present भी एक special symbol है तो मैंने लिखा abc और आखिर में लिख दिया m present तो देखते हैं कि क्या हमारा compiler error generate करता है इसको भी comment कर देते हैं इस तरह से double slash के जरीए अब आपका compiler सिर्फ इस line को read करेगा तो मैंने या पर execute पे जाकर compile पक्लिक किया तो आप देख सकते हैं कि compiler और इसी जगह पर किया है क्यों क्योंकि दोस्तों यह एक special symbol है और आप अपने identifier में सिर्फ और सिर्फ alphabets को यूज कर सकते हैं underscore को यूज कर सकते हैं और digits को यूज कर सकते हैं इसके इलावा दोस्तों आपका जो identifier है वह जितना चाहें वह लॉंग लिख सकते हैं तो अगर मैं यहाँ पर अपना identifier लिखते हूं a b c d e f जतना चाहूं और आप देख सकते हैं कि 31 से भी ज़्यादा है यहाँ पर आपको alphabets result आ रहे हैं यह काफी ज़्यादा लॉंग है तो आपको compiler error generate करता है यह मैंने execute पर compile कर दिया और आप देख सकते हैं कि आपके compiler में किसी किसम का error generate नहीं किया है लेकिन अगर यह जो आपका software है यह कोई पुराना software होता जिसका compiler भी पुराना होता तो यकीनन यह 31 characters के बाद आपकी values को show नहीं करता इसके दावा दोस्तों आये देखते हैं कि यहां पर count case sensitivity क्या चीज़ है यहां पर मैंने int लिखा और int के बाद मैंने लिख दिया है count जो कि capital letter में है इसके रावा मैंने एक और identify defined किया है जिसको मैंने small letters के अंदर लिखा है अब दोस्तों अब आप देखिएगा कि आपका compiler error generate नहीं करेगा क्योंकि यहां पर आपका compiler इन दोनों लफ्स को इन दोनों अलफाजों को दो अलग-अलग अलफाज दो अलग-अलग identifies represent करेगा अलग-अलग identifies के तौर पर लेगा यहां पर मैं execute पर क्लिक करूंगी और आप देख सकते हैं कि कोई error generate नहीं हुआ है लेकिन अगर मैं इसको दुबारा से capital letter में ही लिखती हूं तो आज़े देखते हैं कि क्या आपका compiler error generate करता है तो यहां पर देखिए उसने error generate किया है क्योंकि आप एक ही क्योंकि यहां पर यह दोनों capital letter में है इनको यह एक ही अलफास consider करेगा तो यहां पर यह आपको बूलेगा कि यह read declaration है यह आपने एक दफ़ा यह count का variable count का identifier आपने define कर दिया है अब आपको इसको दुबारा define करने की जरूरत नहीं है लेकिन आपने देखा था कि जब हमें small letters में लिखा था तो उसे इस तरह का कोई error नहीं दिया था क्योंकि यह वहां पर उस small letter वाले को एक अलग identifier consider कर रहा है तो इस तरह से यहां पर आपको case sensitivity को जहन में रखते हुए इन चीजों का खया आप अगर किसी चीज को capital letter में लिख रहे हैं तो हर जगा आपको उसको capital letter में ही प्रोग्राम में यूज करना होगा यह थे कुछ identifiers कि आप किस तरह से identifiers को define कर सकते हैं और अगर आप rules को follow नहीं करेंगे तो compiler किस तरह आपको error जाने तो dear friends अभी जो हमने आपकी नाम दिया था तो यह हमारी अपनी मर्जी का नाम था जबके C language में कुछ ऐसे भी अलफाज होते हैं जो कि पहले से reserved होते हैं पहले से define होते हैं जो कि C के developers जोनेंने C language को ही develop किया था C language को ही बनाया था उन्होंने किसी खास काम को perform करवाने के यह उन अलफाजों को define किया हुआ है और वो नाम कहलाते हैं वो अलफाज कहलाते हैं Key words और दोस्तों इसकी definition देखिए Key words और reserved words are the words which are predefined meaning in C language यानि C language में कुछ words होते हैं कुछ अलफाज होते हैं जो के पहले से define होते हैं यानि यहां पहले से define से मुराद है कि जब कभी भी आप इन words को अपने program में इस्तमाल करेंगे तो compiler को पता होगा कि इन keywords के पीछे क्या चीज define हुई है इनको आम तोर पर reserved words भी कहा जाता है क्योंकि इन words को आप अपने program में as an identifier इस्तमाल नहीं कर सकते हैं और यहां इस्क्रीन पर आपको 32 words नजर आ रहा है यह वो तवाम keywords हैं जोके reserved हैं इनको आप अपने program में identify के तोर पर भी इस्तमाल नहीं कर सकते हैं किसे खास functionality को perform कर रहा है जैसे यहां पर break का keyword किसी खास काम के लिए के लिए यूज हो रहा है conditional statements के लिए for का keyword looping के लिए यूज हो रहा है तो यहां पर हर एक keyword जो है पहले से कोई definition define की हुई है आपको सिर्फ यहां पर keyword यूज करना है और आपका जो सी का compiler है वो automatically उसके पीछे जो code define किया हुआ है वो उसको compile कर लेगा और difference आमतोर पर keywords और identifier एक साथ यूज किये जाते हैं जिसे अभी हम एक program देखने वाले हैं तो उस program के अंदर भी आप देखेगा कि keyword और identifier एक साथ यूज किये तो difference यहां पर इस program में हम यहां पर एक identifier define करने जा रहा है तो यह देखिए यह int एक keyword है और a,b,c एक identifier है आप यहां पर भी देख सकते हैं यह देखिए keywords की list में यह int, float, double, const यह एक keywords है यहां पर हमने यहां लिखा है int जो के keyword है और हमने इसको इसके साथ एक identifier यूज किया है a,b,c का जिसको हमने मैं खुछ से define किया है याद रखिए अगर मैं इस int के अंदर कोई तबदीली करती हूँ जो के एक identifier है तो आपका compiler error generate करेगा क्योंकि आप इसके अंदर किसी किसम की कोई तबदीली नहीं कर सकते हैं पहले से reserve words हैं जिनमें आप किसी किसम की कोई मोडिफिकेशन और चेंजिंग नहीं कर सकते हैं तो मैं यहां पर int के बजाए int लिख देती हूँ तो अब आप देखिएगा कि यहां पर compiler error generate करेगा यहां पर इसमें यह line भी show कर दी है इस line में error है अब अगर मैं यहां पर इसको वापिस से जो के keyword इसका rail में reserved है वो लिखती हूँ int तो यहां पर अब यह मुझे किसी किसम का कोई error generate नहीं कहतेगा तो देखिए अब यह आपका program error free हो गया है यहां पर error zero लिखा आ गया है जो जैसा keyword लिखा हुआ है capital letter में लिखा हुआ है small letter में लिखा हुआ है small letter में लिखना है और जो उसकी spelling है बिल्कुल उसी spelling में लिखना है यहां पर आप देख सकते हैं कि अकसर आपके keywords और identify एक साथ लिखे जाते हैं और एक और आहम बात कि दोस्तों आप keywords को identify के तोर पर इस्तमाल नहीं कर सकते हैं यहां पर आप देख सकते हैं कि if जो है यह आप देख सकते हैं यह एक keyword है अगर मैं इस if को identify के तोर पर इस्तमाल कर लेती हूं यानि इस abc की जगह इस्तमाल कर लेती हूं और यहां पर if तो आप देखिएगा कि आपका compiler error generate करेगी कि यहां पर आप इनको identify के तोर पर यूज नहीं कर सकते हैं यह words है इनको हम identify के तोर पर variable के तोर पर function के तोर पर इस्तमाल नहीं कर सकते हैं और यह देखिए मैं इसको compile करूंगी तो आपका compiler error generate करेगा तो इसलिए दोस्तों याद रखिए यह keywords है यह पहले से reserved होते हैं इनमें आप ना कर किसी की समकी कोई changing कर सकते हैं और नाई इनको अपनी मर्जी से कहीं भी use कर सकते हैं यहां पर इनका use हो रहा है जहां पर इनका काम है आप सिर्फ वहीं इनको इस्तमाल कर सकते हैं यह थे identify और keywords यहां पर हमारा lecture मुकमल हुआ जिसमें हमने जाना कि identify क्या होते हैं keywords क्या होते हैं इनको आप अपने program में किस तरह से define कर सकते हैं अगले lecture में हम आगास करेंगे c के एक और element का which is a variable यह भी बहुत ही जादा important lecture है तक के लिए Allah हाफिस है